नामीबिया भूमी का 90 प्रतिशत भाग प्रकृतिक निवास्थान है इसका नाम नामीब रेगिस्तान के नाम पर रखा गया है जिसका अर्थ है विशाल स्थान नामीबिया में लगभग 300 दिन धूप निकलती है इसलिए यहां के आस्मान में कम बादल होते हैं यहां आर्टिफिशल लाइट और वायू प्रदूशन की भी कमी है यह सब नामीबिया को दुनिया का तीसरा सबसे प्रसिद स्थार्गेजिंग डेस्टिनेशन बनाते हैं नामीबिया का वजन स्टैंडर्ड वजन से कम है उज्जी हैनम एपरैरो जो की सेंटरल नामीबिया की एक छोटी बस्ती काक फिल्ड में स्थित है वहां लगभग 17 करोड साल पुराने डेनसौर के पंजित देखे जा सकते हैं नामीबिया में होबा उल्कापाथ दुनिया का सबसे बड़ा एकल उल्कापिंड है जिसका वजन एक लाग उपनिस जार पचास पाउंड है नामीबिया की हिमबा महिलाएं गेरू के मिश्रण से अपनी तुचा को ढखती हैं जो उन्हें सूरच की किरन से सुरक्षा देता है वहीं ओमुजुमबा जाडियों का रेजिन उनकी तुचा को एक लाल रंग देता है 21 मार्च 1990 को दक्षन अफरिका से सुतंदरता प्राप्ट करने के बाद नामीबिया दुनिया के सबसे नए देशों में से एक बन गया नामीबियाई डॉलर यहां की आधिकारिक मुद्रा है हेलो दोस्तों मैंनुमिसमेटिक अकेडमी से अधित्या यह उमीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी हमें जरूर बताईएगा कि आपको कौन सा फैक्ट सबसे जादा मज़ेदार लगा और नेक्स वीडियो में आप किस देश के बारे में जानना चाहेंगे